नमो वह। आप सभी को महाशिवरात्रि पर्व की बहुत बहुत बधाई। आज महाशिवरात्रि के उपलक्ष्य में आज एक विशेष सत्र जिसमें हम जानेंगे भगवान शिव के 48 नाम और इन नामों के अर्थ। ये नाम प्राप्त हैं अमर कोश में, जो संस्कृत साहित्य का प्रसिद्धतम कह कह सकते हैं, प्रसिद्धतम कोश है। और इसके रचयिता हैं अमर सिंह, जो बौद्ध होते हुए भी जिन्होंने सभी सनातन देवी देवताओं के इतने अच्छे अच्छे नाम अपने कोश में संकलित किए हैं। तो आइए हम चलते हैं आज अमर कोश में जो भगवान शिव के 48 नाम प्राप्त होते हैं उनको हम देखते हैं और उनके अर्थ को समझते हैं। ये श्लोक संख्या है अमर कोश में एक एक तीस से एक एक चौंतीस। तो पहले मैं श्लोक का पाठ करूंगा और फिर एक एक नाम को आपके समक्ष स्पष्ट करूंगा। तो ये जो 48 नाम है ये क्या है? शम्भुरीशः पशुपतिः शिवः शूली महेश्वरः ईश्वरः शर्व ईशानः शङ्करश्चन्द्रशेखरः भूतेशः खण्डपरशुर्गिरीशो गिरिशो मृडः मृत्युञ्जयः कृत्तिवासाः पिनाकी प्रमथाधिपः उग्रः कपर्दी श्रीकण्ठः शितिकण्ठः कपालभृत् वामदेवो महादेवो विरूपाक्षस्त्रिलोचनः कृशानुरेता सर्वज्ञो धूर्जटिर्नीललोहितः हरः स्मर हरो भर्गस्त्र्यम्बकस्त्रिपुरान्तकः गङ्गाधरोऽन्धकरिपुः क्रतुध्वंसी वृषध्वजः व्योमकेशो भवो भीमः स्थाणु रुद्र उमापति। तो ये 48 नाम है जो पांच श्लोकों में अमरकोश के प्राप्त होते हैं। आइए अब इन सभी नामों को हम एक एक करके समझ लेते हैं। तो पहला नाम क्या है? शंभु। शंभु का क्या अर्थ है? शम कहते हैं सुख अथवा कल्याण को, और जो इस सुख अथवा कल्याण का संपादन करता है, जो यह सुख और कल्याण दूसरों को देता है, उन्हें कहते हैं हम शंभु। तो इसका क्या क्या इसकी व्याख्या है? शम भवति भावयति इत्यर्थ इति शंभु। जो सुख अथवा कल्याण का संपादन करता है, दूसरों को सुख अथवा कल्याण देता है, उन्हें हम कहते हैं शंभु। अगला नाम है ईश। ईश का क्या अर्थ है? ईष्टे इति ईशः, जो ऐश्वर्यवान होता है, जो शासन करता है, उसे कहते हैं ईश। तो यह भगवान शिव का दूसरा नाम जो अमरकोश में प्राप्त है। तीसरा नाम है पशुपति। पशु का अर्थ तो आप सामान्य रूप से जानते होंगे, पशु शब्द का व्यवहार होता है मनुष्य से अतिरिक्त जो तिर्यक योनि है, जीव हैं उनके लिए, परंतु पशु शब्द का एक व्यापक अर्थ है जो जीव मात्र के लिए है। तो पशूनाम जीवानाम पति इति पशुपति, जो पशुओं के अर्थात सभी जीवों के पति अथवा स्वामी हैं, उन्हें कहते हैं पशुपति।
अगला नाम क्या है? शिव, जो प्रसिद्ध नाम है। इस पर मेरा एक चलचित्र भी है। शिव नाम के चार व्युत्पत्तियों के अनुसार अर्थ और चार निरुक्तियों के अनुसार अर्थ, तो वो आप देख सकते हैं। इसका एक ही अर्थ मैं बताऊंगा, शिवयतीति शिवः, जो दूसरों को सुखी करता है, दूसरों को कल्याण देता है, उसे कहते हैं शिव। अगला नाम है शूली अथवा शूलिन। तो शूली किसे कहते हैं? शूलमस्यस्येति शूली, जिसके पास शूल अथवा त्रिशूल है उसे कहते हैं शूली। तो यह भगवान शिव का नाम है। और फिर महेश्वर और इसके पश्चात ईश्वर, दोनों नाम एक जैसे ही हैं, एक में महा जुड़ा है। तो ईश्वर शब्द को पहले समझ लेते हैं। ईश्वर शब्द का अर्थ क्या है? ईशितुम शीलमस्येति ईश्वर, जो स्वभाव से शासन करता है, जो स्वभाव से ऐश्वर्यवान है, उसे कहते हैं ईश्वर। और महांशासावीश्वरश्च महेश्वर, जो महान ईश्वर है उसे कहते हैं महेश्वर। तो महेश्वर और ईश्वर ये दोनों भगवान शिव के नाम हैं। फिर ईश्वर शर्व ईशान, तो शर्व नाम जो शृणाति सर्वम प्रलय काले इति शर्व, जो प्रलय काल में सब कुछ संहार करता है, सब कुछ की हिंसा करता है प्रलय काल में विनाशक रूप में, उसे कहते हैं शर्व। और फिर अगला नाम ईशान, जो ईशान और ईश्वर नाम एक जैसे ही हैं। ईष्टे तच्छील इति ईशान, जिसका शील है, जिसका स्वभाव है शासन करना, ऐश्वर्यवान होना, उन देव को हम कहते हैं ईशान। ईश्वर शर्व ईशान। फिर शंकर चंद्रशेखर, शंकर तो प्रसिद्ध नाम है। शम करोति इति शंकर, शम अर्थात सुख अथवा कल्याण जो करता है, जो सुख अथवा कल्याण दूसरों को देता है, उन्हें हम कहते हैं शंकर। और फिर चंद्रशेखर, चंद्रशेखरे यस्य स चंद्रशेखर अथवा चंद्र एव शेखरो यस्य स चंद्रशेखर, चंद्र जिनका मुकुट है अथवा चंद्र जिनके मस्तक पर है, उन्हें हम कहते हैं चंद्रशेखर। तो यह था पहले श्लोक के नामों के अर्थ। अब दूसरा श्लोक जो भूतेश खंड परशु ऐसा है, तो उसके उस, उसमें जो नाम है उनके अर्थों को समझते हैं। भूतेश नाम का क्या अर्थ है? भूतेश का अर्थ है भूतानाम ईशः भूतेशः, जो भूत अर्थात प्राणी अथवा जीव, जो सब प्राणियों अथवा जीवों के ईश हैं, स्वामी हैं, उन्हें कहते हैं भूतेश। और फिर खंड परशु, खंड का अर्थ है जो काटता है, जो खंड खंड करता है, खंडयतीति खंडः। और खंडः परशुर्यस्य स खंड परशु, जिनका फरसा काट देता है, अपने शत्रुओं को काट देता है, उसे कहते हैं, उन्हें कहते हैं खंड परशु।
और फिर गिरीश और गिरीश, ये दोनों नाम है, इनमें केवल मात्रा का अंत है। गिरीश में र पे दीर्घ मात्रा है और गिरीश में र पे ह्रस्व मात्रा है। तो गिरीश का अर्थ तो स्पष्ट ही होगा, गिरेरीश गिरीश, जो पर्वत के, किस पर्वत के, गिरेह कैलासस्य ईश गिरीश, जो कैलाश पर्वत के ईश हैं, स्वामी हैं, उन्हें गिरीश कहते हैं। और गिरीश शब्द वैदिक शब्द है, वैदिक वांग्मय में इसका अर्थ है गिरौ शेते इति गिरीश, जो गिरी में शयन करता है, पर्वतों में शयन करता है, उसे गिरीश कहते हैं। अथवा गिरिरस्त्यस्य इति गिरीश, जो कैलाश पर्वत जिनका है उन्हें हम कहते हैं गिरीश। यह लौकिक संस्कृत भाषा में इसका ऐसा अर्थ निकलेगा। और फिर मृड, मृड का क्या अर्थ है? वही जो शंकर शंभु आदि का अर्थ है, जो मृडयति सुखयति इति मृड, जो दूसरों को सुखी करता है, दूसरों को प्रसन्न करता है, उसे कहते हैं मृड। इसलिए मृडानी एक भगवान शिव की पत्नी मृड का नाम मृडानी है, पार्वती का नाम मृडानी, शिवानी, भवानी, ये सब पार्वती के नाम है जिनमें मृडानी भी आता है। आगे चलते हैं, मृत्युंजय, जो मृत्युम जयति इति मृत्युंजय, जो मृत्यु को जीत लेता है उसे कहते हैं मृत्युंजय। और फिर कृत्तिवासा, आपको ज्ञात होगा बंगाल में एक बहुत अच्छे कवि हुए थे कृत्तिवास, जिनकी रामायण है कृत्तिवास रामायण। तो कृत्तिवासस शब्द है संस्कृत में। तो कृत्ति का अर्थ है चमड़ी, विशेषतः यहाँ गज की चमड़ी को कृत्ति कहा गया, और वासस का अर्थ है वस्त्र। तो कृत्तिश्चर्म वासो वस्त्रम यस्य स कृत्तिवासा, जो कृत्ति अथवा गजासुर संहार के समय गज की चमड़ी जिनका वस्त्र बनी, जिन्होंने गज की चमड़ी का आवरण लिया, गज चर्म का आवरण लिया, उन्हें कहते हैं कृत्तिवासस। और फिर पिनाकी प्रमथाधिप, पिनाक कहते हैं भगवान शिव के धनुष का नाम है, पिनाको जगवम धनु, यही अमरकोश में कहा गया है। तो पिनाकोस्त्यस्येति पिनाकी, जिसका पिनाक धनुष है उन्हें कहते हैं पिनाकी। और फिर प्रमथाधिप, प्रमथ कहते हैं गण को, तो प्रमथानाम गणानाम अधिपः अधिपालकः अधीश्वरो वा इति प्रमथाधिपः, जो शिवगणों का स्वामी है, शिवगणों का अधिपति है, उसे कहते हैं प्रमथाधिपः। ये दूसरे श्लोक में प्राप्त नामों के अर्थ। अब चलते हैं तीसरे श्लोक पे, उग्रह। उग्रह का क्या अर्थ है? संहार काले उद्धतो भवतीत्युग्रह, जो संहार काल में उद्धत हो जाते हैं उन्हें कहते हैं उग्र। अथवा जो उच्यति क्रोधा संबध्यते इत्युग्रह, जो क्रोध से संबद्ध हैं संहारक रूप में, उन्हें कहते हैं उग्र। फिर अगला नाम है कपर्दी। कपर्दोस्य जटाजूट, अमरकोश में ही कहा गया है। कपर्द नाम है जटाजूट का, विशेषतः भगवान शिव के जटाजूट को, जटा को कहते हैं कपर्द, जटा समूह को कपर्द कहते हैं, इसीलिए कपर्दिनी कहा जाता है। महिषासुर मर्दिनी सूत्र में आपने सुना होगा रम्य कपर्दिनी शैल सुते, तो कपर्दिनी जिसका संबोधन रूप है कपर्दिनी, कपर्दिनी कहते हैं, कपर्दिनी कहते हैं महिषासुर मर्दिनी दुर्गा को, और कपर्दी कहते हैं भगवान शिव को। फिर अगला नाम है श्रीकंठ। श्रीकंठ नाम का क्या अर्थ है? श्री शोभा कंठे यस्य स श्रीकंठ, जिनके कंठ में शोभा है, श्री है। क्या, कौन सी शोभा है? हलाहल विष की शोभा है, जो उनके कंठ में नीला पड़ जाने के कारण हलाहल विष की जो नीली शोभा है जिनके कंठ में, उन्हें कहते हैं श्रीकंठ। और शितिकंठ, शिति नाम है काल का, तो शिति शितिकंठ का क्या अर्थ है? शिति कालो, क्षिति काल कंठे यस्य स शितिकंठ। क्षिति अर्थात काल जिनके कंठ में, जिनके गले में है, उन्हें कहते हैं शितिकंठ। फिर अगला नाम है कपालभृत। कपालम बिभर्ती इति कपालभृत, जो कपाल को धारण करते हैं हाथ में, उन्हें कहते हैं कपालभृत। अब अगला जो श्लोकार्थ है वामदेवो महादेवो विरूपाक्षस्त्रिलोचन। वामदेव का क्या अर्थ है? वामश्चासौ देवश्चेति वामदेव। वाम अर्थात सुंदर, तो जो सुंदर देव हैं अथवा जो वाम मार्गियों के देव हैं, वा, वाम पंथ के जो देव हैं उन्हें वामदेव कहते हैं। तो वामश्चासौ देवश्च इति वामदेव। और महादेव तो सरल ही है, जो महान देवता हैं। देवता किसे कहते हैं, देव किसे कहते हैं? जो दानादि गुणों से युक्त हैं, जो दान देता है, जो द्योतित होता है, दीप्त होता है, और जो द्योतक है, जो दूसरों को द्योतित करता है, प्रकाशित करता है, उसे देव कहते हैं। और महांश्चासौ देवश्चेति महादेव, जो महान देव हैं उन्हें महादेव कहते हैं। फिर विरूपाक्षस्त्रिलोचन, दोनों नेत्र से संबंधित नाम है। विरूपाक्ष का क्या अर्थ है? विरूपाणि अक्षीणी यस्य स विरूपाक्ष, जिनके विशिष्ट रूप के अक्ष हैं, जो ज्ञान नेत्र है, तीसरा नेत्र वह विशिष्ट है, तो विशिष्ट रूप वाले से संपन्न जिनके नेत्र हैं, जिनकी अक्षियां हैं, उन्हें कहते हैं हम विरूपाक्ष। और फिर त्रिलोचन, त्रीणि लोचनानि यस्य स त्रिलोचन। लोचन शब्द का अर्थ है आंख, लोकते अनेनेति लोचनम, जिससे, जिस करण से, जिस साधन से, जिस अंग से हम देखते हैं उस अंग को कहते हैं लोचन, जिससे लोकन करते हैं, अवलोकन करते हैं, उसे कहते हैं लोचन। और जिसके तीन लोचन हैं, दो सामान्य लोचन और तीसरा अग्निनेत्र अथवा ज्ञान नेत्र, उन्हें कहते हैं त्रिलोचन। ये था तीसरा श्लोक। अब चलते हैं चौथे श्लोक पे, जो है कृशानुरेता सर्वज्ञ धूर्जटिर नील लोहित। कृशानुरेता का क्या अर्थ है? कृशानु कहते हैं अग्नि को और रेतस कहते हैं बीज को अथवा वीर्य को। तो कृशानुरेव रेतस, कृशानुरेव रेतो यस्य स कृशानुरेता, अग्नि ही जिनका बीज है उन्हें कहते हैं कृशानुरेता।
और फिर अगला नाम है सर्वज्ञ। सर्वज्ञ तो आप जानते होंगे, सर्वम जानाति सर्वज्ञ, जो सब कुछ जानता है उन्हें कहते हैं सर्वज्ञ। अगला नाम है धूर्जटि। ये नाम थोड़ा जटिल है, धूर्जटि नाम में भी जटी है और नाम भी जटिल है। आ, तो धूह कहते हैं भार को, जैसे किसी को हम धुरंधर कहते हैं। धुरंधर का क्या अर्थ है? जो भार को धारण करता है उसे कहते हैं धुरंधर। और धू का इसलिए अर्थ है भार, और जटि कहते हैं जटा को ही कहते हैं। तो धूह भार भूता जटा यस्य स धूर जटिर यस्य स धूर जटि, जिनकी जूट में पूरे विश्व का भार है, जिनकी जूट बहुत जटा जूट बहुत भारी है, उन्हें कहते हैं धूर जटि। और फिर नील लोहित अर्थात नीला और लाल रंग का मिश्रण, जो नील और लाल रंग के मिश्रण से जिनकी शोभा है, नीलश्चासौ लोहितश्चेति नील लोहित। इस संबंध में एक पौराणिक वांग्मय में एक श्लोक आता है, नीलम येन ममांगम तु संरक्तम लोहतत्व लोहितत्विषम नील लोहित इत्येवं तेनाहम परिकीर्तितः। मेरा अंग नील है अर्थात गाढ़े नीले अथवा काले रंग का है, और रसाक्त है अथवा संरक्त है, और लोहित त्विष है अर्थात रक्त के कारण लालिमा भी लिए है, तो नील लोहित इसलिए मुझे कहा जाता है। ऐसा पौराणिक वांग्मय में श्लोक एक मिलता है। अगला नाम है हर। हर का अर्थ है हरतीति हर, जो दुरितानि हरतीति हर, पापानि हरतीति हर, जो दुरित को, पाप को, दुखों को, दुखानि हरतीति हर, दुखों को हर लेते हैं उन्हें कहते हैं हर। और फिर इसी से मिलता जुलता नाम स्मर हर। स्मर हर का क्या अर्थ? स्मर कहते हैं कामदेव को, तो स्मरस्य हर हरतीति हर, स्मरस्य हर स्मर हर, जो कामदेव को हर लेते हैं, जो कामदेव का नाश करते हैं उन्हें कहते हैं स्मर हर। फिर अगला अर्थ शब्द है भर्ग। भर्ग शब्द आपने गायत्री मंत्र में सुना होगा। गायत्री मंत्र पर मेरा एक चलचित्र है, उसकी कड़ी मैं इस चलचित्र के वर्णन में आपको दूंगा, आप वो देख सकते हैं। तो भर्ग क्या कह, भर्ग का क्या अर्थ है? भर्जते भव बीजम इति भर्ग, जो संसार के बीज को भून देते हैं उन्हें भर्ग कहते हैं, और यह भगवान शिव का एक नाम है। फिर अगला नाम है त्र्यंबक। त्र्यंबक का क्या अर्थ है? त्रीणि अंबकानि यस्य स त्र्यंबक, जिसके तीन नेत्र हैं उन्हें, जिनके तीन नेत्र हैं उन्हें कहते हैं त्र्यंबक। यह तो सामान्य अर्थ हुआ। एक विशेष अर्थ क्या है? त्रिष्वंबकम यस्येति त्र्यंबक, तीन पर जिसकी दृष्टि है। कौन तीन? भूत, वर्तमान और भविष्य। भूत, वर्तमान और भविष्य का जिनको ज्ञान है, भूत, वर्तमान और भविष्य पर जिनकी दृष्टि है उन्हें कहते हैं त्र्यंबक। यद्वा त्रयो अका, त्रयो, त्रयः अकार उकार मकार अम्बा शब्दो यस्येति त्र्यंबका। अकार उकार और मकार ये तीन जिसके अम्बा है, अम्बा अर्थात जो शब्द है अथवा, अथवा वाचक हैं। तो अकार उकार और मकार मिलकर बनता है ओम, और ओम शिव का वाचक है। ऐसा पुष्पदंत के स्तोत्र में भी कहा गया है। इसमें कहा गया समस्तम व्यस्तम वा त्वामेव गृणाति ओम इति पदम। तो भगवान शिव को ही ओम यह पद कहता है, ऐसा पुष्पदंत आचार्य ने शिव महिम्न स्तोत्रम में कहा है। तो यह है त्र्यंबक का अर्थ। फिर आगे त्रिपुरांतक, अंततीति अंतक, जो अंत करता है उसे अंतक कहते हैं, और त्रिपुरस्य अंतक त्रिपुरांतक, त्रिपुर के अंत करने वाले को त्रिपुरांतक कहते हैं। इसे चौथे श्लोक में प्राप्त नामों के अर्थ। और चलते हैं पांचवें श्लोक में। गंगाधर धरती धर, जो धारण करता है उसे कहते हैं धर, एवं गंगाया धर गंगाधर, गंगाया धरो गंगाधर, जो गंगा को धारण करते हैं उन्हें कहते हैं गंगाधर। और फिर अंधक रिपु, अंधकस्य रिपु अंधक रिपु, अंधकासुर के शत्रु को अंधक रिपु कहते हैं। फिर अगले दो नाम है क्रतुध्वंसी और वृषध्वज। क्रतुध्वंसी, क्रतु कहते हैं यज्ञ को, क्रतु के और भी कई अर्थ हैं, और यहाँ इसका अर्थ है यज्ञ अथवा यज्ञ, और ध्वंसी अर्थात जो ध्वंस करता है, क्रतुध्वंसोस्त्यस्य कर्तृत्वेन इति क्रतुध्वंसी, क्रतुध्वंस के कर्ता हैं, क्रतुध्वंस इनका कर्म है, इसलिए क्रतुध्वंसी अथवा क्रतुम ध्वंसयितुम शीलमस्य, जिन्होंने अपने स्वभाव के कारण दक्ष के यज्ञ को ध्वंस कर दिया उन्हें क्रतुध्वंसी कहते हैं। फिर अगला शब्द है, अगला नाम है वृषध्वज। वृषो ध्वजश्चिह्नम यस्य स वृषध्वज। वृष अर्थात जो धर्म का प्रतीक है वृष अथवा बैल अथवा वृषभ, वह जिनके ध्वज पर है, जिनका चिन्ह है, उन्हें कहते हैं वृषध्वज अथवा वृषभध्वज। फिर अगला शब्द, अगला नाम है व्योमकेश। व्योमकेश का क्या अर्थ है? व्योमनिकेशायस्य स व्योमकेश, जिनके केश आकाश में हैं। तो ऐसा समझा जाता है चंद्रमा और तारा ये भगवान शिव के आहार्य हैं, इनके आभूषण हैं। आहार्यम चंद्र तारादि और तम नुमः सात्विकम शिवम, है ना। तो भरतनाट्यम में यह श्लोक बोला जाता है। आ, क्या आंगिकम भुवनम यस्य वाचिकम सर्ववांग्मयम आहार्यम चंद्र तारादि तम नुमः सात्विकम शिवम। तो चंद्रमा और जो तारे हैं वे भगवान शिव के आहार हैं अर्थात आभूषण हैं, तो केशों के आभूषण हैं। तो व्योमकेश, व्योमनिकेशायस्य स व्योमकेश, आकाश में जिनके केश हैं गंगा को धारण करने के कारण उन्हें व्योमकेश कहते हैं। फिर अगला नाम है भव। भव का क्या अर्थ है? भवति सर्वमिति भव, जो सब कुछ हो जाते हैं उन्हें भव कहते हैं। यद्वा भवति सर्वम यस्मात् स भव, भवति प्रभवति, जिनसे सब कुछ उत्पन्न होता है, सब कुछ प्रभूत होता है, उन्हें कहते हैं भव। फिर भीम, भीम तो भीमसेन का नाम है पांडव का, पर भगवान शिव का भी नाम है। कैसे? बिभेत्यस्मात् इति भीम, जिससे डरते हैं, जिससे कौन डरते हैं? जिसके भैरव रूप से सब डरते हैं, उन्हें कहते हैं भीम। फिर अगला नाम स्थाणु। स्थाणु का क्या अर्थ है? तिष्ठतीति स्थाणु, प्रलयेपि तिष्ठतीति स्थाणु, जो प्रलय काल में भी स्थित रहते हैं, अस्तित्व में रहते हैं, उन्हें स्थाणु कहते हैं। और फिर रुद्र तो प्रसिद्ध नाम है, इसके अनेक अनेक अर्थ संस्कृत टीकाओं में प्राप्त हैं। यहाँ एक ही मैं बताऊंगा, रोदयत्यरीन इति रुद्र, जो अपने शत्रुओं को रुलाता है उन्हें, जो अपने शत्रुओं को रुलाते हैं उन्हें कहते हैं रुद्र। और फिर अंतिम नाम अड़तालीसवां उमापति, उमा अर्थात पार्वती, तो उमाया पति उमापति, पार्वती के पति उमापति। तो ये थे भगवान शिव के अड़तालीस नाम जो अमरकोश में प्राप्त हैं। एक बार फिर हम श्लोकों को देख लेते हैं। शम्भुरीशः पशुपतिः शिवः शूली महेश्वर ईश्वर शर्व ईशान शङ्करश्चन्द्रशेखर भूतेश खंड परशुर्गिरीशो गिरिशो मृड मृत्युंजय प्रकृतिवासा पिनाकी प्रमथाधिप उग्रः कपर्दी श्रीकंठ शितिकंठ कपालभृत् वामदेवो महादेवो विरूपाक्षस्त्रिलोचनः कृशानुरेता सर्वज्ञो धूर्जटिर्नीललोहित हरस्मर हरो भर्गस्त्र्यम्बकस्त्रिपुरान्तकः गंगाधरोऽन्धकरिपुः क्रतुध्वंसी वृषध्वज व्योमकेशो भवो भीमस्थाणु रुद्र उमापति। तो ये अड़तालीस नाम थे अमरकोश श्लोक संख्या एक एक तीस से एक एक चौंतीस। इनको आज आपने समझा, आशा है यह सत्र आपको अच्छा लगा होगा। इस प्रसारणी के अनुग्राहक बनना न भूलें और अपने परिवार से, अपने मित्रजनों से अवश्य कहें इस प्रसारणी के अनुग्राहक बने। इसी के साथ आज का सत्र यहीं समाप्त करते हैं। एक बार पुनः आपको शिवरात्रि की बहुत बहुत शुभकामनाएं। नमो वः।